नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि सिविल न्यायालय से एक पक्षीय स्टे कैसे होता है और एक पक्षीय स्टे खारिज कैसे हो जाता है। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो हमें यह समझना होगा कि सिविल न्यायालय के द्वारा स्टे किन परिस्थितियों में दिया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति के द्वारा किसी अन्य व्यक्ति की जमीन पर मकान बनाने का काम शुरू किया जाता है या किसी व्यक्ति की जमीन पर जबरन रास्ता बनाए जाने का प्रयास किया जाता है या किसी जमीन को अवैधानिक तरीके से किसी व्यक्ति के द्वारा बेचने का प्रयास किया जाता है या कोई व्यक्ति अपनी पत्नी से तलाक लिए बगैर दूसरा विवाह करता है या कोई पत्नी अपने पति से तलाक लिए बगैर दूसरा विवाह करती है, तो ऐसी स्थिति में व्यथित व्यक्ति अर्थात जो व्यक्ति उस अवैधानिक कार्य से परेशान है वह व्यक्ति सिविल न्यायालय के समक्ष स्थायी निषेधाज्ञा का दावा पेश कर सकता है और उस दावे के साथ आदेश उनचालीस नियम एक एवं दो सीपीसी का आवेदन भी पेश किया जा सकता है, जिसे कि स्टे का आवेदन भी कहा जाता है। लेकिन देखिए, इस प्रकार का दावा और उसके साथ आवेदन पेश करने के बाद जिस व्यक्ति के खिलाफ दावा और स्टे का आवेदन पेश किया गया है उस व्यक्ति को कोर्ट के द्वारा अपने समक्ष बुलाया जाएगा और जिस व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की गई है उसे भी सुनवाई का अवसर प्रदान किया जाएगा। लेकिन कई बार इस प्रकार से जब लोगों के खिलाफ दावा पेश किया जाता है तो वे कोर्ट का नोटिस लेने से बचते हैं या अपने पते पर नहीं मिलते हैं, जिसके कारण जो व्यक्ति दावा पेश करता है वह काफी परेशान हो जाता है। अब देखिए, इस स्थिति में जो व्यक्ति दावा पेश करता है उसे क्या करना चाहिए कि न्यायालय में जब दावा और स्टे का आवेदन पेश किया जाता है तो उसके साथ एक पक्षी स्टे का आवेदन पत्र पेश करना चाहिए, जो कि सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश उनचालीस नियम तीन के तहत पेश किया जाता है। एक पक्षीय स्टे का आवेदन क्या होता है उसको भी हम समझ लेते हैं। तो देखिए, जब कोई व्यक्ति कोर्ट में दावा या आवेदन पेश करता है और उसे आशंका है कि कोर्ट में जो दावा और स्टे का आवेदन पेश किया गया है उसका सूचना पत्र अगर विरोधी पक्ष को पहुंचाने में देरी हुई तो दावा पेश करने वाले को बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो इस स्थिति में जो व्यक्ति दावा पेश करता है वह आदेश उनचालीस नियम तीन सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत एक पक्षीय स्टे का आवेदन पेश कर सकता है और आदेश उनचालीस नियम तीन के आवेदन पत्र पर से यदि न्यायालय को ऐसा लगता है कि वास्तव में जिस व्यक्ति के खिलाफ दावा पेश किया है उसे एवं स्टे के आवेदन पत्र का सूचना पत्र देने में समय लग गया तो दावा पेश करने वाले व्यक्ति के साथ बहुत बड़ा अन्याय हो जाएगा।
तो ऐसी स्थिति में न्यायालय जिस व्यक्ति के खिलाफ दावा लगाया है उस व्यक्ति को सूचना पत्र दिए बगैर ही केवल दावा पेश करने वाले व्यक्ति को ही सुनने के बाद और जो कागज दावा पेश करने वाले व्यक्ति ने न्यायालय में पेश किए उन्हें ही देखते हुए अगर न्यायालय उन दस्तावेजों से संतुष्ट हो जाए तो जिस व्यक्ति ने दावा पेश किया है उसके पक्ष में एक पक्षीय स्टे आदेश पारित कर विपक्षी के खिलाफ स्टे का आदेश जारी किया जा सकता है। इस प्रकार के स्टे आदेश को एक पक्षीय स्टे आदेश कहा जाता है। लेकिन उस एक पक्षीय स्टे आदेश की सूचना विपक्षी को देने का दायित्व जिस व्यक्ति के पक्ष में स्टे का आदेश हुआ है उसका होता है। अर्थात दावा पेश करने वाले व्यक्ति का दायित्व होता है कि वह उस एक पक्षीय स्टे आदेश की सूचना विपक्षी को तत्काल डाक या कोरियर के माध्यम से दे और विपक्षी को उस एक पक्षीय आदेश की सूचना दे दी है, इस आशय का शपथ पत्र भी दावा पेश करने वाले व्यक्ति को उसी न्यायालय के समक्ष पेश करना होगा जिसने एक पक्षीय स्टे दिया है। यदि दावा पेश करने वाले व्यक्ति के द्वारा एक पक्षीय स्टे की सूचना विपक्षी को तत्काल नहीं देकर सूचना देने के संबंध में कोई शपथ पत्र स्टे पारित करने वाले न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत नहीं किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में जिस न्यायालय ने एक पक्षीय स्टे दिया है वह स्टे विपक्षी को सूचना न देने के अभाव में समाप्त हो जाएगा या स्टे देने वाला न्यायालय उस एक पक्षीय स्टे आदेश को समाप्त कर देगा। अब एक महत्वपूर्ण बात को और समझ लेते हैं कि एक पक्षीय स्टे कितने दिनों के लिए होता है। तो देखिए, अगर एक पक्षीय स्टे आदेश की सूचना भी विपक्षी को दे दी गई है और इस आशय का शपथ पत्र भी दावा पेश करने वाले ने न्यायालय के समक्ष पेश कर दिया है, तो देखिए जो एक पक्षीय स्टे आदेश होता है वह अक्सर विपक्षी की न्यायालय में उपस्थित के लिए होता है। अगर विपक्षी न्यायालय में उपस्थित होकर आदेश उनचालीस नियम एक एवं दो सिविल प्रक्रिया संहिता के आवेदन पत्र का जवाब प्रस्तुत नहीं करता है, अर्थात जो मूल स्टे के लिए आवेदन वादी ने लगाया है उसका जवाब अगर विपक्षी नहीं देता है, ऐसी स्थिति में न्यायालय एक पक्षी स्टे को आगामी दिनांक तक भी आगे बढ़ा सकता है या जब तक विपक्षी के द्वारा वादी के स्टे के मूल आवेदन पत्र का जवाब नहीं दिया जावे या मूल स्टे के आवेदन पत्र का निराकरण नहीं किया जावे, तब तक के लिए एक पक्षीय स्टे आदेश को यथावत न्यायालय के द्वारा रखा जा सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से एक पक्षीय स्टे आदेश मिल सकता है और जो बातें हमने इस वीडियो में समझी उन परिस्थितियों में एक पक्षीय स्टे आदेश समाप्त भी हो सकता है या उसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट कर जरूर बताएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।